मूवी स्टार्ड होती है और हमारा जो मेन हिरो है उसका नाम है रेमी रेमी जो होता है यह एक रिपो मैन होता है वो एक कमपनी में जॉब कहलता है यह जो कमपनी होती है यह लोन पर लोगों को औरगन्स देती है यह जो औरगन्स होती है यह संथेटिक औरगन्स होती है तो इ उनका जो और्गन होता है, वो छीना जाता है, तो रेमी एक रिपो मैन होता है, रेमी सब जॉब पर आता है, तो उसका बोज जोता है, वो लोगों को कन्विंस कर रहा होता है, कि आपको और्गन ट्रांस्परेंट करना ही चाहिए, ये लोगों को आइडिया सेल करने में बहु को पता होता है इसके interest rates जो होते है वो बहुत ही जादा होते है और एक आदमी की अगर financial situation बहुत ही कम हो तो इसे वो पैसे लेने के लिए और भी जादा उसके loan rates बढ़ा सकते हैं फिर रेमी एक रूम में जाता है जो organs ने निकाल कर लाए है वो वहां रख रहा होता है उसका बह से बोलता है कि मुझे तुम आगे नहीं दिखने चाहिए इससे लोग डर जाते हैं और लोग sign करने के लिए कत्राते हैं तो इसलिए मुझे तुम आगे नहीं दिखने चाहिए रेमी भी इसके लिए मान जाता है फिर हमें रेमी का friend दिखाए गया है इस friend का नाम होता है फिर फिर से जॉब चाहिए था, तो वाइलेंस का यह जॉब मुझे अच्छा लगता था, तो इसलिए मैंने जॉब कर लिया, उसके साथ उसका फ्रेंड भी जेक, वो दोनों आर्मी में थे, इसलिए दोनों अपकली से, और दोनों पार्टनर भी है, यह जो काम वाता है, वो एक सा नहीं की है, तो यह जो सिचुएशन है, तो इसमें रेमी की जो वाइफ है, उसे बोल रही है कि तुम्हारा जॉब है, वो गलत है, तुम्हें वो छोड़ देना चाहिए, रेमी जो होता है, तो इसके लिए वो रेडी नहीं होता, तो इसलिए वो अपना जॉब छोड़ नह यह पार्टी होती है तो इसमें उसने जेक को भी बुला होता है जेक को कॉल आता है और एक आदमी को उसका डेक्सी डाइवर लेकर आ रहा होता है यह आदमी जो होता है उसका भी और गन उन्हें निकालना होता है यह उनके छुट्टी का दिन होता है फिर भी जेक काम कर रहा ह ये जो फो रहा होता है तो रेमी के wife ये सब देखे लीठी थी है इसे वो बहुत ही चीट जाती है और अपने बच्चे और घर से बाहर निकल जाती है जब रात होती है तो रेमी और जेक फिर से दोनों अपने काम के लिनकल जाते है रेमी की wife उसे छोड़ का चली गई है पर फिर भी इसके लिए वो कुछ भी नहीं कर रहा है अपना जौब वो नहीं छोड़ रहा है जब वो कार में होते हैं तो जेक उसे बोलता है कि क्या तुमने नए इकुकमेंट के बारे में सुना यह जो इकुकमेंट होता है यह एक नियूरल चाहने वाले हैं उनके साथ आप हमेशा खूशी रहने वाले हैं आप इसे वेस्ट वर्ल्ड की तरीके से भी समझ सकते हैं यानि कि एक थीम पार्क टाइप ही एक जगा में आज पहुच जाओगे पर यह सब वर्चोल होगा आपके ब्रेन में ही चलेगा पर आपको इसके बार फाइदा होने वाला होता है थो उसका जो बॉ enorm कर रहर हो तो तो तुम है अप ग्रेट भी करवा सकते हो उनने यान कि यह जो उनका जोब होता है फुर्लैंसिंग होता है पर इसमें उनेmor एक स्टेटी जॉब मिल सकता है रेमी इस केसे बोलोता है कि हम इसपर सोचेंगे वो फिर से उससे समझाता है रेमी भी यह जो जौब होता है वो लेने वाला होता है फिर हमें दीखता है कि रेमी जो होता है वो एक मुजिशियन के घर पर आता है यह मुजिशियन को पसंद करता है उसके गाने वो सुनता है उसे बहुत ही अच्छा लगता है और इसी अपना गाना कतम करता है पर यट जाता है जब रेमी उससे शॉक देने वाला होता हैप उसे शॉक लग जाता है तो से जवागा जातह है नेधो इसाиком से लीरिङ toim साओर ज employees एका से भारे में सुर्ड़का helemaal लगता है जब रेमी आसपास देखता है तो उसका हार्ट अब चेंज करना होता है उसका बहुत होता है उसे यह बहुत ही अच्छा हार्ट है यह सेल करने की कोशिश करता है पर रेमी को यह कुछ भी नहीं सुनना होता है उसे बहुत ही सदमा लगता है कि अब उसे ही और गन्रांस्परांट करवाना पड़ रहा है यह बहुत ही ठी में left लोड दा जाता है और उसके घर पर रहता है जब रहीं को अच्छा लगने उन ineब्र जाता अब वह और प्रफिररी के बाद पर वह उसे आदमी के पास जाता है और उसे वारगन वह निकालने वाला हो पर है पर वो यह अभी हसे एक नै एक्सेल्ड मिलांगर वो बहुत ही इंजोरोड हो चुका था और इस सब चीजों से उसे सद्मा लगा है तो इसलिए अब वो किसी भी आदमी की जान नहीं लेख सकता फिर से हम नेक सीन में देखते हैं कि जेक और रेमी दुनों बार में होते हैं बार में वो डिंग वेगरा कर रहे होते हैं और जेक फिर से एक स्टोरी बता रहा होता है कि कैसे उसने एक आदमी को मार दिया था इस बार रेमी ये स्टोरी सुनने ही बाता रेमी फिर कहता है कि जिस आदमी को जेक ने मारा है उसके वाइफ होगी उसके कीर्स होगे इसके बारे में कौन सोचता है वो ज़रा फिलोसोपिल हो ज इस job ले लेता है जो उसका बास करता है कि कि लोगों को ideaire sale करना कि उन्हें organ transplant करवा नहीं है यह वह job वह कर रहा होता है फिर जब वह sell करता है पर इसके बाद वो straight forward उन्हें बता भी देता है कि हम तुम्हें मार सकते हैं तुम date में आ जाओगे और मुझे तुम्हें मारना पड़ेगा ये भी उसे बताता है इसे clients जो होते हैं वो उसे दूर जाते हैं ये जो area होते यहाँ बहुत सारे लोग होते जिनने अपने organ के लिए पेनी किया होता अब उन लोगों को उसने मारना होता है जेक फिर उसे वहाँ छोड़कर कहकर जाता है कि अब तुम्हें लोगों को मारना ही है और फिर वापस आना है ये जो तुम कर रहे हो ये सब तुम्हें अपने सिस्टम से बाहर निकालना है रेमी फिर वहाँ जाता है तो एक आर्मी को मारने के हो कोशिश करता है पर वो मार नहीं पाता वो आदमी उसे इंजोर कर देता है रेमी पेट चल्दे चल्दे जब आगे जाता है तब उसे बैट दिखती है बैट वही सिंगर होती है जिसको उसने बार में देखा था जो बैट होती है वो ड्रक्स करकर वहाँ पड़ी होती है और इसने भी बहुत सारे ओर्गंस लगाया होती है बैट की कंडिशन बहुत ही तो रेमी को इसके लिए बहुती बुरा लगता है वो उसे उठाता है और एक मोटेन पर लेकर आता है जब बेद रात में उठती है तो उसे लगता है कि रेमी उसे मानने के लिए आया है तो उस पर हमला करती है रेमी फिर अपनी भी situation उसे बताता है और वो फिर शांत हो जाती है टेमी के पास प्रॉल्म है तो अब वो हपता भी पेहनी कर पारा तो अब वो क्या करें तो इसके लिए अब वो plan बनाता है उसका जो office होता है वहाँ वो fake जो organs होती है वो वहाँ submit करता है उसका मतलब उसके जो organs होगे उसका सीरिल नमबर मिट जाएगा इसे अब उस पर लोन नहीं रहने वाला होता तो ये जब वो कर रहा होता है वाज जैक आजाता है जैक उसे रोक लिता है पर उसे वो कुछ हाट वगरा नहीं करता उसका ऐफ्रेंडी होता है तो उसे वो क्या करगा जेक आकरी बार अपने बेटे से भी मिल लिता है और फिर वो बेट के पास आ जाता है वो बेट को बोलता है अब हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए वो फिर उसे एक सुमसान जगा पर लेकर आता है जहाँ पर उन्हें कोई ढूड़नी पाएगा जब बेट सोई होती है तो फिर रेमी हमसे बात करता है वो कहता है कि बेट के पास बहुत सारे ओर्गन्स जो है वो सब सेंथेटिक है उसके सिर्फ हार्ट जो है वो रियल है रेमी के पास वही नहीं होता रेमी का बड़े आने वाला होता है इसलिए बेथ फिर उसे एक टाइप राइटर देती है इसे टाइप राइटर पर वो लिखता रहता है फिर नेकसे में हमें दिखता है कि बेथ को कुछ सुनाई देता है उसके कान भी जो होते है वो सेंथिटिक होते है तो इससे उसे बहु से निकल जाते है फिर रेमी हमें दिखता है कि वो अपने बॉस के पास आता है उसका प्लान होता है वो कम्लीट करने के लिए वो आया हुआ होता है वो उस ओफिस में डिसकाइस करकर पहुच जाता है एक बनाना का कौशुम पहन लेता है और उससे वो अपने बॉस के आ जाता जब वो कौशुम उसने पहना होता है वो अपने फ्रेंड से भी टकरा जाता है जेक को लगता ही कि कौशुम वाले को मोटिवेट करता है और कहता है कि हमेशा अपना सर तुम्हें उपर रखना है कभी ना कभी तुम भी रेपो मैन बन जाओगे जेक वेसे उतना बुरा आदम यह हमें पता चल गी थी तो इसके लिए अब जो भी सब होता है वो हैड़कॉर्टस में होता है फिर रेमी वहाँ से चला जाता है और रेमी का जो बॉस होता है वो फिर रिजेक को कॉन्टरेक्ट देता है रेमी को मारने के लिए अब रेमी का नेक्स प्लान होता है कि वो अ पर बेत का जो नहीं होती है वहाँ से खुन बैने लगता है तो पकड़े जाते है और जीक भी वहाँ जाता है उसके फ्रेंड को गल्टी देकर वहाँ से भी रेमी भाग जाता है अब रेमी के पास ज़्यादो कुछ प्लान भी नहीं होता तो बेत वीर उसे सजेस्ट करती है उसे फिर वो एक जगा लेकर आती है, जब उसका friend होता है, यह जो जगा होती है, वहाँ सब outlaws होते है, उसका friend जो होता है, वो टेक्नलोजी में advance होता है, तो बहुत सारी चीज़े वो कर सकता है, जब वो बेट की नहीं देखता है, तो उसे पुरा change करना होता है, फिर वो उस जो friend है, उसके पास आते है, तब उन्हें देखता है कि उसका friend मर चुका है, जेक वहाँ रेमी को ढूंटे ढूंते आयो होता है, और उसके friend को मार देता है, जेक रेमी को कहता है, हमारे बॉस के पास समझाएंगे, और उसे सब को समझाएंगे, और कुछ ना कुछ तो हम जो शॉक लगा था, ये जेक नहीं करवाया था, तो जेक कहता है, तुम्हें जो शॉक लगा था, तुम्हें क्या लगा, कि ये मलफंक्शन होगा, ये मैं नहीं किया था, तुम जॉप करते रहो, हमारी जो partner relationship है, इसलिए मैं नहीं किया था, अब रेमी को गुसा आ जाता है और ये दोनों fight करने लग जाते हैं इस fight में एक दूसरे को बहुत ही मारते हैं पर जेक जब रेमी को एक बड़े hook से मार ही देने वाला होता है बैथ अपना एक device निकलती है और इससे जेक को बेहोश कर देती है जब रेमी को थोड़े देर बाद होश आता है तब बैथ उसे लेकर निकल रहे होती है तब रेमी वहाँ से उठकर जाने लगता है बैथ उसे कहती है क्यों तुम जा रहे हो हम कोई ना कोई way ढूंडी लेंगे रेमी कहता है कि इसमें हम कुछ भी way नहीं ढूंड सकते यहाँ से निकलना का एक ही way है वो लोग हमीशा हमारे पीछी रहेंगे हम इससे भाग नहीं सकते हमें इसका डेट कर सामना अगरना पड़ेगा यही अब उनके पास way होता है फिर हमें दिखता है यह रेमी और बैथ दोनों स्टेशन पर होते है और अपने बेटे से रेमी एक last बार मिलना चाहता है तो इसलिए अपनी वाइफ और बेटे को वह बुला लेता है ट्रेन में अपने बेटे से मिलता है उसके अलविदा लेता है पर उसने जो भी सब लिखा होता है जिस मूवी के बीच में भी कुछ तो लिख रहा था जिस ट्राइबर रेटर से बेट ने उससे लिखनी के लिए बोला था उसे ट्राइबर रेटर से ये सब कुछ जो लिख रहा होता है तो उसने एक स्टोरी बनाए होती है वो स्टोरी अपने बेटी को दे देता है पर जाते जाते रेमी फिर उसे एक location दे देता है उसे कहता है कि जब तुम बड़े हो जाओगे तो मुझे रहाँ spot कर सकते हो Nixon में हम देखते हैं कि Beth और रेमी अब headquarter पहुच चुके वहाँ जाकर पूरे सब database हो खतम करने वाले होते यह उनका plan होता है वह अंदर जाते हैं लोगोंने spot कर लेते हैं बहुत सारा खुन खराबाया होता है बहुत सारे लोगों को रेमी मार देता है और अंदर पहुच जाता है वह उसे पींडो ढूर्णना होता है वह फिर वह पहुच जाता है बेत और रेमी जब अंदर बहुचते हैं तब उने दिखता है यहाँ तो कोई computer ही नहीं है वहाँ सिप scanner होते हैं तब रेमी को लगता है कि हमारे जो organ से हमें scan करने बढ़ेंगे और उसके बाद organ रखने के लिए उस system open होगा जब यह open होगा तब वह उसमें bomb रख सकते हैं और सब database खतम कर सकते हैं तो इसलिए आप वह एक दूसरे को काटते हैं और सब के organs जोते हैं वह scan करते हैं एक दूसरे को organ scan करकर जब एक सब खतम हो जाता है तब ही Jake और उसका boss आ जाता है Jake का boss उसे मारने के लिए कहता है पर Jake फिर रेमी से बुचता है तुम यह सब जो कर रहे हो क्या है वर्थिट है रेमी कहता है कि अब मैं प्यार में हूँ बेथ मेरी जिंदगी में है तो कुछ भी है सब कुछ वर्थिट है Jake अब अपने friend को नहीं मारना जाता जेक के हाथ में रेमी की भूक होती है रेमी ने उसके बेटे को जो भूक दी होती है उसके बेटे ने वो पब्लिश करवाय होती है रेमी को इससे बहुत ही पैसे मिलते है और इससे वो अब ये सब जिंदगी अफोर्ड कर पाता है रेमी बहुत ही खुश होता है जेक से बात करने के लिए उसे देखता है पर इस टाइम में वो गायब हो जाता है फिर ये गलीच हमें स्क्रीन पर ये दिखती है और फिर हमें पता चलता है जेक जो था उसने रेमी को पहले ही मार दिया था जब वो बैट के फ्रेंड के आया था उसे मारने के लिए और जब रेमी और जेक में जब फाइट हो चुकी थी तब जेक ने रेमी को मार दिया था इसके बात कि जो सब मुवी थी वो रेमी के ब्रेंड में ही चल रही थी उसके brain में जो नया अविश्कार आया था M.5 NeuralNet वो उनने transparent किया था जेक ने company company को पैसे देखकर रेमी के लिए बनवाया था इस transplant से रेमी का brain हमेशा work करेगा और इसे वो हमेशा अच्छे से place में रहेगा रेमी जो भी imagine करेगा उसी imagine में हमेशा वो खुश बेट के साथ उसके बेटे पूरी family के साथ वो रहने वाला है जेक ने पूरी building में सब लोगों को मार दे होता है तो इसे उसे बहुत सारे पैसे मिलने वाले होते तो इसी वज़े से उसने इस पैसों से उसका transparent किया होता है जेक अब बेट के लिए भी पैसे रखने वाला होता है और उसे भी यही करवा देने वाला होता है नेक सिमय में जेक और रेमी की जो बॉस होता है उसके advertisement दिखती है इस advertisement में बता जा रहा होता है यह जो world है यह perfect world है यह advertisement चलती है और रेमी पेज़ पर enjoy करता है अब इस movie में last time में पता चलता है कि रेमी इस वक्त में जिन्दा भी है और मर भी चुका है रेमी मरा हुआ है पर उसका brain काम कर रहा है इसलिए उस memories में उसके thoughts में वो जी रहा है रेमी को यह बाद last time पता है नहीं चली यहीं movie खत्म हो जाती है